हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? तो आइए आज हम चालू करते हैं चैप्टर सेवन में। आज हम बात करने वाले हैं हमारा देश भारत के ऊपर बात करेंगे। तो इसमें पढ़ने से पहले, आगे देखने से पहले हम इसमें जानेंगे कि इस चैप्टर से रिलेटेड कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहले हम इस टॉपिक के ऊपर बात कर लेते हैं। जैसे कि आप इसके क्वेश्चन को देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है और क्या-क्या नहीं पढ़ना है। जैसे कि <clears throat> कहता है भारत को कितने भौतिक भागों में विभाजित किया गया है। भौतिक का मतलब होता है यहाँ पर फिजिकल। तो इंडिया को कितने फिजिकल पार्ट में डिवाइड किया गया है आपको ये बताना है, और उनके नाम। तो ऐसे देखा जाए तो भारत को छह फिजिकल पार्ट में बांटा गया है, हम उसके बारे में बात करेंगे। भारत की स्थलीय सीमा सात देशों से जुड़ी हुई है, उनके नाम। तो आपको बताना है यहाँ पर पड़ोसी देशों के नाम बताने हैं कि कौन-कौन से हमारे पड़ोसी देश हैं, तो पड़ोसी देशों के आपके नाम बताने हैं। कौन सी दो प्रमुख नदियां अरब सागर में गिरती हैं? ऐसे बता देता हूँ, दो नदियां हैं हमारे पास, एक हमारे पास है नर्मदा और दूसरी है हमारे पास तापी। तो ये दो नदियों के बारे में जानेंगे। गंगा और ब्रह्मपुत्रा के द्वारा बनाए गए डेल्टा का नाम क्या है? ऐसे देखा जाए तो इसका आंसर जो होगा वो होगा सुंदरवन डेल्टा है, सुंदरबन डेल्टा है। लेकिन हम जानेंगे यहाँ पर और भी कि इसका डेल्टा का निर्माण कैसे होता है, ये नदियाँ कहाँ से निकलती है, कहाँ की ओर जाती है, जैसे कुछ चीज़ों के बारे में बात करेंगे। हम देखेंगे कि भारत में कितने राज्य, कितने केंद्र शासित प्रदेश है, किन दो राज्यों की राजधानी एक ही है, ऐसे कई सारे राज्य बात करेंगे। जैसे कि इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चंडीगढ़ हो जाएगा, क्योंकि जो चंडीगढ़ है उसकी ये दो राजधानी, दो राज्यों की राजधानी है। पहला तो Punjab की है और दूसरा आपकी हरियाणा की है। तो ये दोनों ही राज्यों की राजधानी चंडीगढ़ ही है। कहता है उत्तरी मैदान में अधिक, उत्तरी मैदान में अधिक जनसंख्या में निवास करती है, क्यों? मतलब कह रहा है कि हमारे इंडिया का जो नॉर्थ पार्ट है यहाँ पर अधिक पॉपुलेशन है, हाई पॉपुलेशन है। तो यहाँ पर जो हाई पॉपुलेशन है वह पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा क्यों है, इसके रीजन के ऊपर बात करेंगे। लक्षद्वीप को प्रवाल द्वीप कहा जाता है। प्रवाल का मतलब होता है यहाँ पर क्या, उभरा हुआ द्वीप जो होता है, ऐसा क्यों होता है इसके बारे में हम बात करेंगे। तो ऐसे कुछ क्वेश्चन को लेकर के आज आज चालू करते हैं। तो क्लास देखते हैं आज हम अपने भारत के बारे में कि हमारे भारत की कौन-कौन सी खास विशेषताएं हैं, फिजिकल फीचर्स है। आइए चालू करते हैं इसके बारे में। तो कहता है भारत एक बहुत बड़े भौगोलिक विस्तार वाला देश है। भौगोलिक का मतलब होता है जिसका फिजिकल और जियोलॉजिकल, जियोलॉजिकल जो एरिया है काफ़ी ज़्यादा होता है। इस प्रकार की चीज़ों के बारे में बात करेंगे। कहता है कि ये उत्तर में हिमालय के उच्च शिखर से घिरा हुआ है और पश्चिम में अरब सागर, पूरब में बंगाल की खाड़ी और दक्षिण में हिंद महासागर भारतीय प्रायद्वीप के तटों से पर लहराते हैं। अब इसके बारे में बात करते हैं तो थोड़ा सा मैप को देख लेते हैं।
आपको मैप में समझ में आ जाएगा। यदि आप इस मैप को देखें, इस मैप को देखें तो इस मैप में आप देखेंगे कि इंडिया का ये जो पार्ट है, ये जो आप पार्ट देख रहे हैं ना, इसको थोड़ा सा और डार्क कर लेते हैं तो आपको समझ में अच्छे से आ जाएगा। ये जो आप पूरा का पूरा पार्ट देख रहे हैं, ये पूरा का पूरा पार्ट, ये पूरा का पूरा जो पार्ट है, ये आपका पार्ट कैसा वाला है, तो ये है आपका हिमालय का पार्ट है। मतलब इस पूरे क्षेत्र में आपका हिमालय फैला हुआ है। ठीक है, थोड़ा सा और नीचे चलते हैं तो ये रहा आपका बंगाल खाड़ी, ये रही आपके हिंद महासागर, और इस साइड देखा जाए तो ये रहा आपका अरब सागर। तो ये हैं हमारे भारत की कुछ प्रमुख सीमाओं के बारे में। आइए देखते हैं आगे कहता है क्या। तो आगे देखो कह रहा है हमारे पास क्या कह रहा है कि भारत का क्षेत्रफल three point two sorry thirty two point eight lakh वर्ग किलोमीटर है। कहीं कहीं पर ये केवल थर्टी टू ही लिखा गया है। उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक इसका विस्तार थर्टी टू हंड्रेड है। इसको यदि समझना हो तो इसको हम ऐसा समझ सकते हैं इस मैप पर आसानी से <clears throat> कि आप ऊपर से नीचे की ओर यदि आते हैं, यदि आप ऊपर से नीचे की ओर आते हैं तो इसका जो ऊपर से नीचे जो डिस्टेंस है वह three two double zero kilometre के बराबर है। इसका थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं हम लोग, समझ में अच्छे से आएगा आप लोगों को। तो यहाँ पर इसकी जो टोटल ऊपर से नॉर्थ टू साउथ जो डिस्टेंस है वो three two double zero kilometre मतलब बत्तीस सौ किलोमीटर है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर क्या, ईस्ट टू वेस्ट की बात करेंगे। यदि हम ईस्ट टू वेस्ट की बात करें तो इसका जो डिस्टेंस है ये देख लेते हैं कितना कह रहा है। कह रहा है कि इसका जो डिस्टेंस है वह है टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड किलोमीटर है। तो यहाँ पर कितना डिस्टेंस होगा, यहाँ पर आपका देखा जाए तो Gujarat से लेकर के आपका यहाँ पर जो अरुणाचल प्रदेश है यहाँ तक लेकर के आपका टू नाइन डबल जीरो किलोमीटर के आसपास है इसका डिस्टेंस। तो कितना हो गया ये दो हज़ार नौ सौ किलोमीटर हो गया। आइए देखता है कह रहा है क्या, यहाँ कह रहा है कि ऊंचे ऊंचे पर्वत, भारतीय मरुस्थल, इंडियन डेजर्ट, उत्तरी मैदान, असमान पठारी सतह जिसे कहते हैं क्या प्लेटू एरिया, तटीय भाग जिसे कहते हैं कोस्टल एरियाज, द्वीप समूह आइलैंड ग्रुप, स्थल रूपों के विभिन्नता को दर्शाते हैं। मतलब कि यहाँ पर हमारे पास इस प्रकार के स्थल रूप पाए जाते हैं। इसको यदि और समझना हो तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि देखा जाए तो भारत के भारत के छह प्रमुख छह प्रमुख भौतिक स्वरूप होते हैं। क्या होते हैं? भौतिक स्वरूप होते हैं। यदि देखते हैं कौन कौन से, तो पहला हमारा कह रहा है क्या, पहला हमारा कह रहा है हिमालय। दूसरी यदि बात करते हैं तो दूसरा आपका आ जाता है उत्तर का मैदान, तीसरा यदि हम बात करते हैं तो तीसरा आप यहाँ पर कह सकते हो <clears throat> दक्कन का पठार। और यदि हम बात करते हैं चौथे के बारे में तो चौथा आपका जो यहाँ पर है उसे कह सकते हो तटीय क्षेत्रफल या तटीय हिस्से या तटीय भाग। यदि आप पांचवें बात करते हो तो कह सकते हो आइलैंड, जिसे कहते हैं द्वीप समूह। और यदि आप छठे की बात करते हो तो छठा हमारा आता है क्या, मरुस्थल।
बाबू के फोन करके बेटा।
तो ये है हमारे यहाँ पर क्या अगला कह रहा है क्या, यदि हम बात करते हैं तो कहता है कि इस विभिन्नता में हम एकता को पाते हैं। आपको पता है कि जो हमारा भारतीय मरुस्थल है, इस प्रकार के भारतीय मरुस्थल की बात करें तो ये बताता है कि भारत में हमारे पास छह भौतिक स्वरूप देखने को मिल जाते हैं। यहाँ जलवायु, वनस्पति, वन्य जीवों के साथ साथ भाषा, संस्कृति में भी बहुत अधिक विभिन्नता पाई जाती है। मतलब ये हुआ कि भारत के अंदर क्या है, तो भारत के अंदर जैव विविधता अधिक है। क्या है, तो जैव विविधता हमारे यहाँ क्या है, बहुत अधिक है। इसे आप कहते हैं बायोडायवर्सिटी कहते हैं। इस विभिन्नता में भी हम एकता को पाते हैं जो हमारी परंपरा में दिखती है। यही कारण है कि हम एक राष्ट्र में बंधे हैं। वर्ष 2011 से अब तक भारत की आबादी 120 करोड़ से अधिक हो, हो चुकी है। यह चीन के बाद विश्व का दूसरा सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है। मतलब कहा जा रहा है कि विश्व में देखा जाए तो विश्व में सबसे अधिक जनसंख्या किसके पास है, तो चीन के पास है। और दूसरा किसके पास है, तो दूसरा भारत के पास है। भारत में 2011 के अनुसार देखा जाए तो 120 करोड़ जनसंख्या हमारे यहाँ रहती है, लेकिन चाइना में इससे ज़्यादा रहती है। अब कह रहा है स्थिति के बारे में कि भारत की स्थिति कहाँ कहाँ कैसे कैसे फैली हुई है। भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। उत्तरी गोलार्ध का मतलब क्या होता है, तो उत्तरी गोलार्ध का मतलब होता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। भारत की बात करते हैं तो कर्क रेखा जो भारत के बीचों बीच से गुजरती है, ये 23 डिग्री हाफ उत्तर से गुजरती है। ये देश के लगभग मध्य भाग से गुजरती है। दक्षिण से उत्तर की ओर भारत की मुख्य भूमि का जो विस्तार है वह 8 डिग्री 4 मिनट से लेकर के 37 डिग्री 6 मिनट के बीच में देखने को मिलता है। यदि हम बात करते हैं इसके पूरब से पश्चिम से पूरब के विस्तार के बारे में, तो ये है आपका 68 डिग्री 7 मिनट पूर्व से लेकर के 97 डिग्री 25 मिनट पूरब के बीच में फैला हुआ है। ये जो आपने देखा उत्तर वाला पार्ट ये अक्षांश था और जो पूरा वाला पार्ट था वो देशांतर था। आइए देखते हैं इसको मैप में समझ लेते हैं। यदि हम इसके मैप में समझे तो आपको समझ में आ जाएगा। <clears throat> हम इस मैप पे समझते हैं, मैप में।
तो अगला तो कह रहा है कि इस मैप में यदि समझे तो कहता है कि हमारे जो इंडिया का विस्तार है वो इंडिया का विस्तार आपका नीचे में एट डिग्री फोर मिनट से लेकर के ऊपर कितना है तो थर्टी सेवन डिग्री सिक्स मिनट है। कितना है तो ऊपर है आपका थर्टी सेवन डिग्री सिक्स मिनट है। यदि हम बात करते हैं यहाँ पर, यदि हम बात करते हैं यहाँ पर आपके इस साइड में तो ये है सिक्सटी सेवन डिग्री, क्या लिखा है sixty seven degree sorry sixty eight degree seven minute, sixty eight degree seven minute और ये है ninety seven degree twenty five minute, इसके बीच में फैला हुआ है। तो ये है आपका नॉर्थ और ये है आपका ईस्ट, ये है आपका ईस्ट, आ, और आप यदि देखेंगे यहाँ पर दूसरे साइड में तो नीचे मिल जाता है आपका, ये भी है आपका ईस्ट। तो इस प्रकार से सॉरी सॉरी गलत हो गया, ये ये है आपका नॉर्थ। तो आप कह सकते हैं इंडिया का जो अक्षांश है, अक्षांश है वो है आपका एट डिग्री फोर मिनट से लेकर के थर्टी सेवन डिग्री सिक्स मिनट तक है। और आपका लैटिट्यूड के लिए बात करते हैं, इसे कहते हैं देशांतर, तो वो है आपका sixty eight degree seven minute से लेकर के ninety seven degree twenty five minute के बीच तक फैला हुआ है। आइए समझ लेते हैं इसके बारे में आप। तो क्लास यहाँ कह रहा है क्या, यहाँ पर यदि देखें तो ये आगे कह रहा है क्या, <clears throat> ये कहता है कि अगर हम विश्व को पूर्वी और पश्चिमी गोलार्ध में बांटते हैं तो भारत की स्थिति किस गोलार्ध में होगी? तो बहुत बड़े देशांतरीय विस्तार लगभग 29 डिग्री के कारण यह दो छोर पर स्थानों के दो छोर पर स्थित स्थानों के स्थानीय समय में बहुत अधिक अंतर हो सकता है। इस तरह की दूरी पर स्थित दो स्थानों के बीच समय का अंतर लगभग कितना है? तो लगभग देखा जाए तो ये दो घंटों का होगा। कितने घंटों का होगा? दो घंटों का होगा। तो मतलब ये हुआ कि इंडिया के इस पार्ट से लेकर के इंडिया के इस पार्ट में, मतलब कि यहाँ से यहाँ के बीच की जो दूरी है इसको ध्यान में रखा जाए तो भारत में यहाँ पर दो घंटों का डिस्टेंस है। टाइमिंग में लेकर के दो घंटों का क्या है, डिस्टेंस है। कहता है जैसे कि हमने पहले पढ़ा है कि प्रत्येक एक देशांतर के लिए स्थानीय समय चार मिनट होता है। कहता है कि पश्चिम में गुजरात की अपेक्षा पूरब में अरुणाचल प्रदेश में सूर्योदय दो घंटे पहले होता है। आप पहले पढ़ चुके हैं कि 82 डिग्री 30 मिनट पूरबी देशांतर के स्थानीय समय को भारत का मानक समय क्यों माना गया है, ये मैंने आपको बता चुका है। मानक समय का मतलब होता है स्टैंडर्ड टाइम, स्टैंडर्ड टाइम कहा जाता है।
तो ये जो स्टैंडर्ड टाइम है, हमारे इंडिया का स्टैंडर्ड टाइम कितना है, तो 82 डिग्री 30 मिनट होता है। यदि देखा जाए तो इसे, इस यमोत्तर को भारत का मानक स्टैंडर्ड मेडिटेरियन टाइम कहा जाता है, क्योंकि इसी के माध्यम से इंडिया का जो टाइम होता है, इंडिया का टाइम डिसाइड होता है कि इंडिया का टाइम कहाँ पर क्या होगा और क्या नहीं होगा। तो ये तो थे हमारे बारे में। अब हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट आता है क्या, हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट आता है भारत के पड़ोसी देशों के बारे में। तो बात यह आती है कि पड़ोसी देश किसे कहते हैं, पड़ोसी देश कौन से होते हैं। तो कहते हैं जिस देश की सीमा भारत से लगती है, इसकी यदि परिभाषा लिखी जाए पड़ोसी देशों के बारे में तो कह सकते हो कि जिस देश की सीमा, जिस देश की सीमा भारत से लगती है उसे आप क्या कहेंगे, तो पड़ोसी देश कहेंगे। क्या कहेंगे, पड़ोसी देश कहेंगे। तो देखते हैं कि भारत की कौन-कौन सी ऐसी आसपास के देश है जिसका सीमा भारत से लगता है। तो देखो कह रहा है क्या, पहला तो देखा जाए तो ये है आपका Pakistan, दूसरा अफगानिस्तान, अफगानिस्तान का जो पार्ट देख रहे हैं ऊपर वाला पार्ट ये टच कर रहा है, तीसरा आपका चाइना है, चौथा नेपाल है, पांचवा भूटान है, छठा म्यांमार है और सातवां बांग्लादेश है। तो ये हैं सात ऐसे देश जो भारत की सीमा को टच करते हैं और इन्हीं को हम कहते हैं पड़ोसी देश कहते हैं। नीचे देखा जाए तो नीचे हमारे पानी से जुड़ा हुआ दो देश जैसे श्रीलंका और मालदीव, तो ये दोनों के दोनों देश ऐसे हैं जो भारत के साथ जल संधि के माध्यम से जुड़ा हुआ है। कैसे जुड़ा हुआ है, तो जल संधि के माध्यम से जुड़ा हुआ है। आगे देखते हैं इस वाले मैप के बारे में। तो ये जो आप मैप देख रहे हैं ये इंडिया का पॉलिटिकल मैप देखने को आपको मिल जाएगा क्लास। जब इंडिया की बात करते हैं आप पॉलिटिकल मैप के बारे में, तो इस मैप के रिलेटेड हम कुछ बात करेंगे, जैसे कि भारत के राज्यों के बारे में बात करेंगे, भारत के राजधानियों के बारे में बात करेंगे और इसके साथ साथ हम ये भी बात करेंगे कि भारत में इसका क्या इंपॉर्टेंस है, इन सभी चीज़ों के बारे में आइए हम देखने का काम करते हैं क्लास। तो यहाँ पर देखा जाए तो कहता है कि इनमें से कौन-कौन से देश हैं जिनकी समुद्र से नहीं जुड़ी है, मतलब कि जिनकी समुद्र से सीमाएं जुड़ा हुआ नहीं है। दक्षिण में देखो कह रहा है ध्यान देना कि जिसकी सीमा समुद्र से जुड़ी हुई नहीं है। दक्षिण में समुद्र में स्थित दो द्वीप श्रीलंका और मालदीव पड़ोसी हैं। पाक जल संधि भारत को श्रीलंका से अलग करता है। मतलब ये हुआ, आप यहाँ पर यदि देखें तो आपको समझ में आएगा कि हमारे पास जो इंडिया और हमारे पास जो इंडिया और श्रीलंका है, इनके बीच में जो ये एरिया देख रहे हैं इसी को कहते हैं पाक जल संधि कहते हैं। क्या कहते हैं? पाक जल संधि कहते हैं और इसी के माध्यम से श्रीलंका भारत से जुड़ा हुआ है। अब यहाँ पे देखते हैं कैसे कौन-कौन से राज्य हैं जिसकी सीमा हमारे देश में समुद्र तल से नहीं लगती है या समुद्र से नहीं जुड़ती है। तो देखा जाए तो पहला आपका देखो ये रहा आपका हरियाणा, ये है आपका हरियाणा। दूसरा देखा जाए तो मध्य प्रदेश, तीसरा देखा जाए तो तेलंगाना, चौथा देखा जाए छत्तीसगढ़ और पांचवा है झारखंड। तो ऐसे पांच ऐसे राज्य हैं जिनकी सीमाएं ना तो आपका किसी अंतर्राष्ट्रीय देशों से लगती है। ये कुछ ऐसे पांच राज्य हैं जिनकी सीमा, इनकी जो सीमा है ये सीमा ना तो समुद्र से लगती है, ना तो समुद्र से लगती है और ना ही इनकी सीमा अंतरराष्ट्रीय सीमा से लगती है, अंतरराष्ट्रीय सीमा से लगती है। तो ये हैं हमारे देश के पांच आंतरिक राज्य। क्या है ये? इसे हम कहते हैं आंतरिक राज्य कहते हैं। आइए देखते हैं आगे कह रहा है क्या। कह रहा है राजनीतिक एवं प्रशासनिक विभाजन की बात करते हैं। तो कह रहा है भारत एक विशाल देश है। प्रशासनिक क्रियाकलापों के लिए देश को 29 राज्य और 7 केंद्र शासित प्रदेशों में बांटा गया है। लेकिन अभी के टाइम में देखा जाए तो हमारे पास कितने हैं, तो 28 स्टेट है हमारे पास, 28 स्टेट है और हमारे पास कितने हो चुके हैं, तो 9 यूटी हो चुके हैं, जिसे कहते हैं यूनियन टेरिटरी कहते हैं। आइए देखते हैं आगे इसके बारे में। कह रहा है में बांटा गया है। दिल्ली भारत की राजधानी है, दिल्ली भारत की राजधानी है। राज्यों का निर्माण मुख्यतः भाषा के आधार पर हुआ है। किस आधार पे? तो भाषा के आधार पर हुआ है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य राजस्थान है, सबसे छोटा राज्य कौन सा है? गोवा है। तो इंडिया का, इंडिया का लार्ज स्टेट कौन सा है? तो वो है आपका राजस्थान। कौन सा आपका? राजस्थान है। लेकिन देखा जाए स्मॉल स्मॉल स्टेट के बारे में तो हमारे पास जो स्मॉल स्टेट है उसका नाम है गोवा। ये है स्मॉल स्टेट। क्या कह रहा है क्या? राज्यों को जिला में बांटा गया है। कह रहा है भौतिक विभाजन। भारत में पाई जाने वाली भौतिक आकृतियां विभिन्न प्रकार की है, जैसे पर्वत है, पठार है, मैदान है, तट है और द्वीप समूह है। उत्तर में बर्फ से ढका हिमालय संतरी का कार्य करती है, सॉरी सतरी का कार्य करती है। हिम प्लस आलय का मतलब होता है बर्फ का घर। हिमालय पर्वत को तीन समानांतर श्रेणियों में बांटा गया है। सबसे ऊपर वाले श्रेणी को कहते हैं वृद्ध हिमालय, जिसे हिमाद्री कहते हैं। इसी श्रृंखला में विश्व की सबसे ऊंची शिखर पाई जाती है। मध्य हिमालय या हिमाचल हिमाद्री के दक्षिण में स्थित है। बहुत से लोकप्रिय पहाड़ी स्थान यहाँ पर स्थित है। पांच पहाड़ी स्थानों के नाम का पता लगाइए और आप इसमें लिखिए। निचला आपका आता है शिवालिक, सबसे दक्षिण में स्थित श्रृंखला। थोड़ा सा इसको समझते हैं कि इसमें क्या बताया गया है। इसको समझने के लिए हम यहाँ पर चलते हैं मैप के बारे में। तो जैसे कि आप इस मैप को देख रहे हैं, इस मैप में आप जो देख रहे हैं, इस मैप में हिमालय को तीन पार्टों में बांटा गया है। जैसे कि आप देख रहे हैं ऊपर का ये जो पार्ट आप देख रहे हैं, इसको थोड़ा सा डार्क कर लेते हैं, समझने में आसानी होगी आप लोग को।
तो देखो इसका जो ऊपर का जो पार्ट है, ये जो आप पार्ट देख रहे हो ना, इसी पार्ट को हम कहते हैं क्या, इसी को हम कहते हैं ग्रेटर हिमालय कहते हैं। लेकिन ये आप देखेंगे इसके नीचे वाले पार्ट जो देख रहे हैं आप यहाँ पर, ये ग्रेट हिमालय, इसी को हम कहते हैं क्या, इसी को हम कहते हैं हिमाद्री कहते हैं, हिमाद्री। अब यहाँ पर हमारा दूसरा आता है बीच का पार्ट। जो बीच का पार्ट होता है इसी को हम कहते हैं मिडिल हिमालय कहते हैं। क्या कहते हैं हम इसे? मिडिल हिमालय कहते हैं, या इसे कहते हैं मध्य हिमालय कहते हैं। जब हम बात करते हैं मध्य हिमालय के बारे में तो मध्य हिमालय ग्रेट हिमालय और लोअर हिमालय के बीच का पार्ट होता है। इसके बाद हमारे नीचे आता है शिवालिक। देखो लिखा भी गया है शिवालिक, ये रहा आपका। तो ये है आपके शिवालिक, सबसे निचला रेंज जो होता है उसी को आप कहते हैं शिवालिक कहते हैं। तो यहाँ पर देखो कह रहा था क्या, थोड़ा सा देख लेते हैं ऊपर की ओर, और कहाँ चला गया, नीचे चला गया वो तो। तो यहाँ पर कह रहा है क्या, हाँ कह रहा है यहाँ पर कि पांच पहाड़ियों के नाम बताना है। कहाँ पर, तो हिमाचल या फिर मध्य हिमालय के बारे में बात कर रहा है। यदि हम मध्य हिमालय की पांच पहाड़ियों की बात करें तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी पहाड़ियाँ मिल जाती है। जैसे कि यदि देखा जाए मध्य हिमालय के बारे में तो आपको मिलती है यहाँ पर कुमाऊं की पहाड़ी मिल जाती है, कुमाऊं की पहाड़ी मिल जाती है। ऐसी और देखा जाए तो यहाँ पर आपको <clears throat> Mahabharat का पहाड़ी मिल जाती है, महाभारत। ऐसी कई सारी पहाड़ियाँ आपको मिल जाती हैं। कहता है हिमालय के दक्षिण में भारत का उत्तरी मैदान स्थित है। यह मैदान समतल और सपाट है। ये मैदान सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्रा तथा इसकी सहायक नदी ट्रिब्यूटरीज के द्वारा लाए गए जलोढ़ निक्षेप से बने हुए हैं। मतलब यह हुआ कि यहाँ पर जो आप इस प्रकार के मैदान देखते हैं, इस प्रकार के मैदान का निर्माण जलोढ़ मिट्टी से होता है। किससे होता है? तो जलोढ़ मिट्टी से इनका निर्माण होता है। जलोढ़ मिट्टी को कहते हैं एलुवियल सॉइल कहते हैं, A double L I U V I L, alluvial soil से होता है। यहाँ पे कहता है क्या, नदियों के ये मैदान कृषि के लिए उपजाऊ भूमि प्रदान करते हैं। यही कारण है कि इन मैदानों में जनसंख्या अधिक होती है। तो हमने नीचे क्वेश्चन पढ़ा था ना कि यहाँ की जनसंख्या ज़्यादा क्यों होती है, तो इसका कारण ये था उपजाऊ भूमि अधिक होने के कारण यहाँ पर खेती में होने वाला पैदावार ज़्यादा होता है, इसीलिए यहाँ की पॉपुलेशन दर ज़्यादा होती है। हम साइड में दिए गए बॉक्स को भी पढ़ेंगे, लेकिन चैप्टर के पढ़ने के बाद। भारत के पश्चिमी भाग में भारतीय मरुस्थल स्थित है और यहाँ शुष्क, गर्म और रेतीले स्थान है। यहाँ वनस्पति की मात्रा बहुत ही कम होती है। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर पानी बहुत ही कम होता है। यहाँ पर जो क्या कहते हैं तापमान जो है वो तापमान भी काफ़ी ज़्यादा होता है। तो इसके कारण यहाँ पर आपके जो पेड़ पौधे होते हैं उनकी संख्या बहुत ही कम होती है। कहता है उत्तरी मैदान के दक्षिणी में प्रायद्वीपीय पठार स्थित है और इसकी आकृति त्रिभुजाकार है। इसका धरातल काफी ऊंचा नीचा है और इस क्षेत्र में बहुत सी पहाड़ी श्रृंखला घाटियां स्थित है। इसके उत्तर पश्चिम में अरावली रेंज स्थित है, जो विश्व की सबसे पुरानी श्रृंखलाओं में से एक माना जाता है। कहता है विंध्य या एवं सतपुड़ा भी महत्वपूर्ण श्रृंखलाएं हैं और इन श्रृंखलाओं से होकर नर्मदा और तापी नदियां बहती है। तो यहाँ से क्वेश्चन आ गया आप लोग का कि जो नर्मदा और जो तापी है वो कहाँ से निकलती है, तो वो निकलती है विंध्याचल पर्वत से निकलती है और सतपुड़ा से निकलती है। कहता है ये पश्चिम की तरफ बहने वाली नदियां हैं जो अरब सागर में मिलती है। इन पठार के पश्चिम में पश्चिमी घाट या सह्याद्री तथा पूरब में पूर्वी घाट स्थित है। पश्चिम घाट का विस्तार एक समान है, जबकि पूर्वी घाट का विस्तार बीच-बीच में टूटा हुआ है और असमान है। कहता है कि इन पठारों में खनिज जैसे कोयला और लोह अयस्क प्रचुरता में पाए जाते हैं। किस किस क्षेत्र में, तो ये बात कर रहा है आपके इंडिया के जो आपका ईस्ट पार्ट है, ईस्ट ईस्टर्न घाट जो है ना, यहाँ पर ज़्यादा पाया जाता है, कोयला और लोहा ज़्यादा पाया जाता है। कहता है पश्चिमी घाट के पश्चिम में तथा पूर्वी घाट के पूरब में पूर्वी तटीय मैदान स्थित है। पश्चिमी तटीय मैदान काफी संकरे हैं। संकरे का मतलब होता है काफी छोटे से इलाके में फैला होना। कहता है पूर्वी तटीय मैदान जो ईस्टर्न कोस्टल प्लेन एरिया होता है, अपेक्षाकृत काफी ज्यादा चौड़ा होता है। तो यहाँ का जो एरिया है काफी ज्यादा चौड़ा है। वहाँ पूरब की ओर बहने वाली कई नदियां महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी बंगाल की खाड़ी में गिरती है। ये नदियां अपने मुहाने पर उपजाऊ डेल्टा का निर्माण करती है। बंगाल की खाड़ी में गंगा, ब्रह्मपुत्रा नदियों के मुहाने पर सुंदरवन डेल्टा बनता है। मतलब ये हुआ कि यहाँ पर गंगा और ब्रह्मपुत्रा के जहाँ पर नदियां मिलती है वहां पर सुंदरवन डेल्टा का निर्माण होता है। अब यहाँ पर कुछ डायग्राम दिए गए हैं सुनामी के बारे में, कुछ डायग्राम आपके ऊपर दिए गए थे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमने ऊपर जो पढ़ा है भौतिक विभाजन के बारे में, इसको पहले हम इस मैप में देख लेते हैं और समझ लेते हैं। तो देखो यहाँ पे कह रहा है क्या, यहाँ पर यदि देखा जाए तो भारत के बारे में कह रहा है कि अरावली रेंज देखो कहाँ पर है, तो अरावली रेंज आपका राजस्थान में फैला हुआ है। राजस्थान के इस क्षेत्र में ही आपका भारतीय मरुस्थल फैले हुए हैं। भारतीय मरुस्थल के ऊपर का जो इलाका है, जो आप ये पूरा इलाका देख रहे हैं, जहाँ पे मैं आपको लाइन खींच रहा हूँ, इसी लाइन को या इसी एरिया को हम कहते हैं क्या, इसी एरिया को हम कहते हैं आपका उत्तर का प्लेन एरिया, इसे कहते हैं नॉर्दर्न प्लेन एरिया कहते हैं। यहाँ पर देखेंगे तो आपको मिल रहा है गंगा नदी मिल रहा है, यहाँ पर ब्रह्मपुत्रा मिल रहा है और ऊपर से सिंधु मिल रही है। तो इन तीनों ही नदियों के मिलने से इस क्षेत्र में आपका डेल्टा का निर्माण होता है। थोड़ा सा और नीचे आते हैं तो आपको बीच में काफ़ी बड़ी मात्रा में इस क्षेत्र में जो देख रहे हैं, यहाँ पे काफ़ी बड़ी मात्रा में आपको कुछ श्रृंखलाएं मिल जाती हैं, जैसे कि विंध्य श्रृंखला है, सतपुड़ा श्रृंखला है। ऐसे देखा जाए तो यहाँ पर है आपका छोटा नागपुर श्रृंखला है, ये आपका अरावली श्रृंखला है। ऐसे श्रृंखलाएं मिल जाती है। हमारे देखा जाए तो अभी हमने नीचे पढ़ा था कि यहाँ पे कुछ नदियाँ बहती हैं, तो ये रहा महानदी, ये रहा गोदावरी, ये रहा कृष्णा और नीचे ये रहा कावेरी। ये नदियाँ कुछ यहाँ पर बहती हैं। यहाँ देखा जाए तो आपके वेस्टर्न घाट में केवल नर्मदा और तापी रिवर बहती है। यह सतपुड़ा रेंज और विंध्याचल रेंज से निकलती है। हम देखते हैं इस वाले पार्ट को, तो इस पार्ट को कहते हैं क्या, वेस्टर्न घाट कहते हैं। इस वाले पार्ट को हम कहते हैं ईस्टर्न घाट कहते हैं। इस प्रकार से देखा जाए तो जो वेस्टर्न घाट है इसकी चौड़ाई काफ़ी ज़्यादा है और ईस्टर्न सॉरी वेस्टर्न वेस्टर्न घाट की चौड़ाई काफ़ी ज़्यादा कम पाई जाती है। अब यहाँ पे कह रहा है क्या, यहाँ पे ज़्यादा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ से लाई गई नदियाँ यहाँ पर अपने डेल्टा डंप कर देती है और डेल्टा के डंप करने से, गाद के डंप करने से यहाँ का डेल्टा जो निर्माण होता है काफ़ी बड़े से क्षेत्रों में फैला होता है। ये थे इसके बारे में कुछ विशेष जानकारी। तो ऐसा और आगे देखें तो इस में आगे कहता है क्या, हमारे पास इसमें आगे कह रहा है, थोड़ा सा और नीचे चलते हैं, तो कह रहा है कि भारत में दो द्वीप समूह हैं, दो द्वीप समूह है। पहला है लक्षद्वीप द्वीप समूह है और दूसरा हमारे पास है अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। जो लक्षद्वीप है ये अरब सागर में है, केरल के तट से कुछ किलोमीटर की दूरी पर है, जबकि जो अंडमान निकोबार है ये दक्षिण पूर्व बंगाल की खाड़ी में फैला हुआ है। थोड़ा सा इसको यदि मैप पे देखें तो आप मैप पे समझ सकते हैं कि ये कहाँ पर है। तो ये रहे आपका, ये जो आप देख रहे हैं ना, यही है आपका अंडमान निकोबार है। लेकिन आप देखते हैं कि यहाँ पर कुछ आइलैंड आपको पाए जाते हैं केरला के आसपास, तो इसी को आप कहते हैं लक्षद्वीप कहते हैं। क्या कहते हैं? लक्षद्वीप कहते हैं। और ये है अंडमान निकोबार। ये कहाँ पर है? तो ये है आपका Bay of Bengal में है और ये है आपका Arabian sea में है। यहाँ पे कह रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि क्या आप जानते हैं कि कौन सा द्वीप समूह वर्ष 2004 में सुनामी से प्रभावित हुआ था? तो यहाँ पर, यहाँ पर आपका है कुमारी आइलैंड है।
इंदिरा पॉइंट है जो डूब चुका था। समाचार पत्रों और लोगों से बातचीत के जरिए जानकारी प्राप्त कीजिए। जब सुनामी भारतीय तट पर टकराई तो किस प्रकार लोगों ने अलग-अलग तरीके से इसकी चुनौती का सामना किया। सुनामी एक विशाल सागरीय तरंग होती है जो समुद्र तल पर भूकंप के कारण उत्पन्न होती है। तो ये है एक मेन क्वेश्चन आ जाएगा यहाँ से कि सुनामी किसे कहते हैं, कैसे ये उत्पन्न होता है। तो सुनामी एक विशाल सागरीय तरंग होती है जो समुद्र तल पर भूकंप के कारण उत्पन्न होती है। तो हमारा जो ये लेयर होता है भूकंप का, जब नीचे सॉरी पानी का, जब नीचे भूकंप आता है तो इसकी हलचल के कारण हमारे ऊपर के पानी के सरफेस में हलचल होती है और यही हलचल ज़्यादा बढ़ जाती है तो यही आपका सुनामी का रूप ले लेती है। इसके कारण हमारे कोस्टल लैंड के ऊपर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। तो ये थे इसके बारे में कुछ विशेष जानकारी। तो अभी तक हमने तो क्वेश्चन पढ़े थे ना, इस सारे क्वेश्चन के आंसर आई होप आपसे बन जाएंगे अब, क्योंकि इसमें हमने देखा था कि कुछ जो आपके क्वेश्चन थे इस क्वेश्चन के आंसर आई होप आपको समझ में आ चुका होगा। यहाँ पे कह रहा है क्या, देखो अभी हमने देखा था लक्षद्वीप को प्रवाल द्वीप क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये छोटे-छोटे आइलैंड के ऊपर बना हुआ है। कहता है हिमालय के सबसे दक्षिणी भाग को क्या कहा जाता है। हिमालय के सबसे दक्षिणी भाग को देखा जाए तो हम कहते हैं शिवालिक कहते हैं, क्योंकि इसे तीन पार्ट में बांटा गया था, आपका ग्रेट हिमालय, मिडिल हिमालय और लोअर हिमालय। इसी को लोअर हिमालय को हम कहते हैं शिवालिक। सह्याद्री को किस नाम से जाना जाता है, तो सह्याद्री को देखा जाए तो पश्चिमी घाट भी कहते हैं। कहता है पाक जलसंधि किन देशों के बीच स्थित है, तो ये श्रीलंका और भारत के बीच में स्थित है। क्योंकि हमने बात किया था कि इंडिया और श्रीलंका के बीच का जो पानी का पार्ट है इसी को हम कहते हैं पाक जलसंधि कहते हैं। कहता है कि अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीप समूह कौन सा है, तो अरब सागर में आपका है लक्षद्वीप है, लक्षद्वीप द्वीप समूह है, ठीक है। थोड़ा और बात करते हैं तो कहता है कि भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है, तो भारत सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है वो अरावली है। कौन सी है? अरावली। भारत का क्षेत्रफल कितना है, तो 32.8 वर्ग लाख किलोमीटर है, लाख किलोमीटर है। महान हिमालय को हम हिमाद्री भी कहते हैं। क्या कहते हैं? तो हम हिमाद्री भी कहते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से डैश भारत का सबसे बड़ा राज्य है, तो कौन सा है? तो वो है राजस्थान। कौन सा है? राजस्थान। नर्मदा नदी डैश सागर में गिरती है, तो वो गिरती है आपकी अरब सागर में गिरती है। डैश भारत के लगभग मध्य से होकर गुजरती है, जिसे हम कहते हैं क्या? जिसे हम कहते हैं कर्क रेखा कहते हैं।
नेक्स्ट में कह रहा है मानचित्र के कार्य, कह रहा है कर्क रेखा को आप चिन्हित कीजिए। तो कर्क रेखा ये भारत के ये भारत के आठ राज्यों से होके गुजरती है, आठ राज्यों से गुजरती है। आप ये आठ राज्यों को कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे कि कौन से कौन से राज्यों से ये पास करती है। भारत का मानक यमयोत्तर कौन सा है? तो 82 डिग्री 30 मिनट है भारत का मानक यमोत्तर। जिस राज्य में आप निवास करते हैं वो कौन सा है? तो मैं रहता हूँ आपका Bihar में, तो मेरा जो Bihar होगा वह आपको मैप में बताना है। अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप द्वीप समूह को आपने मैप में बताना है। तो अंडमान निकोबार है आपका बीओबी मतलब Bay of Bengal में रहता है, और जो लक्षद्वीप है वो आपका Arabian sea में रहता है, Arabian sea में रहता है। पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट की बात करते हैं तो पूर्वी घाट का जो डेल्टा है बड़ा है और पश्चिमी घाट का जो डेल्टा है वो पतला संकरा सा डेल्टा है। तो ये आपको इसके मैप में बताने हैं। क्लास इसी के साथ आज का चैप्टर खत्म होता है। ये कैसा लगा आपको जरूर बताइए और वीडियो को सब्सक्राइब लाइक जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, चैप्टर एट में मिलेंगे। फिर इसके बाद हमारा चैप्टर खत्म हो जाएगा और हम बात करेंगे क्लास सेवन के ज्योग्राफी पे बात करेंगे। तो इसके लिए आप बने रहिए हमारे साथ और हम इस चैनल को और आगे बढ़ाते रहेंगे। आपका यदि सपोर्ट मिलता रहा तो हम इसे और ऊंची दर्जे पर लेके जाएंगे। इसके लिए धन्यवाद। आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में आप लोग के साथ। धन्यवाद।